Hello friend, welcome to FRIENDS@PREPARATION YouTube channel. इस चैनल पर मैं कृष्णा आपके लिए लेके आता हूं एजुकेशनल वीडियो। इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं Periodic Test 1 का Question Paper, जो कि Class 3 EVS का ये Question Paper है। किस टाइप का आपका ये Question Paper आने वाला है, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। बेसिकली आपका क्लास थर्ड का EVS का Question Paper 3 पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है। सबसे पहले आपकी कॉम्पिटेंसी होती है observation and reporting, second competency आपकी होती है आइडेंटिफिकेशन की, और थर्ड कॉम्पिटेंसी आपकी होती है डिस्कवरी ऑफ फैक्ट। इन तीनों को कंबाइंड करके आपका ये Periodic Test का Question Paper डिजाइन किया जाएगा। यानी कि आप ये समझ गए कि आपका जो Question Paper होगा इसके अंदर observation and reporting, identification and discovery of facts based questions आपके लिए फ्रेम किए जाएंगे। अब वन बाय वन सभी क्वेश्चंस को देखते हैं, समझते हैं कि किस टाइप का Question Paper आपके लिए आएगा। तो सबसे पहले मैं फर्स्ट पोर्शन यानी ऑब्जर्वेशन एंड रिपोर्टिंग वाला जो पोर्शन है इसे कवर करूंगा। इसमें आपके लिए ये है question number 1, observe the following pictures and write their name. अब देखो ये फर्स्ट पिक्चर और ये सेकंड पिक्चर, इन दोनों पिक्चर्स को आपको ध्यान से देखना है और ये जो एनिमल आपको यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं इस एनिमल्स का आपको नेम मेंशन कर देना है अपने आंसर में। बहुत इजी सा क्वेश्चन है जिसके अंदर फर्स्ट में आप पहचान सकते हैं रैबिट है, अपने आंसर में पिक्चर के नीचे आप लिख देंगे रैबिट। और उसके बाद जैसे आप ये एलिफेंट देख रहे हैं तो आप इसके नीचे नाम लिख सकते हैं एलिफेंट। बहुत इजी सा पिक्चर है, आपने पिक्चर को देखा और आपने अपना आंसर इस तरह से लिख लोगे। उसके बाद देखो second question, recognise the trees name by their leaf. अब देखो यहाँ पे आपको ट्री गिवन नहीं है बल्कि लीफ गिवन है और लीफ के बेसिस पे आप ट्री के नाम आप आइडेंटिफाई करेंगे और अपने आंसर में लिखेंगे। जैसे आप ये देख पा रहे हो नीम है ये, तो आप लिख सकते हैं नीम्स ट्री, ठीक है। ये पीपल का पत्ता आपको दिखाई दे रहा है तो आप लिख सकते हो पीपल्स ट्री, ठीक है। तो ये जो आपने ट्री देख को आपका जो नेम मेंशन करना है इस आंसर के अंदर, आप पिक्चर देख करके बहुत आसानी से बता सकते हो। उसके बाद आपके लिए third question, write the names of the domestic animals. इसके अंदर आपको पिक्चर गिवन है डोमेस्टिक एनिमल का और आपको इनका नाम लिखना है। फर्स्ट बहुत कॉमन है, आप लोग आइडेंटिफाई कर चुके हैं, डॉग है, मेंशन कर दोगे। काउ आपको दिखाई दे रहा है, आप मेंशन कर दोगे अपने आंसर में और आपका ये काम कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद जैसे आपने ये सारा चीज कंप्लीट कर लिया, अब पिक्चर के बाद अब आपको आंसर राइटिंग के क्वेश्चंस मिलने वाले हैं। जैसे देखो इसमें ये फर्स्ट क्वेश्चन है, name any two animal that can crawl. अब देखो यहाँ पे आपको टू एनिमल्स के नेम मेंशन करने हैं अपने आंसर में और ध्यान ये रखना है ये जो भी एनिमल आप नाम लिखोगे वो क्रॉल करते हो, ठीक है। तो क्रॉल करने वाले जो एनिमल है उनके नेम आप मेंशन कर दोगे, 1 2 लिख करके एनिमल का नाम लिख दोगे। उसके बाद नीचे है आपके इसी के अंदर सेकेंड क्वेश्चन जिसमें आपसे पूछा जा रहा है कि name of any two animal that can walk, यानी कि वो सारे एनिमल जो वॉक करते हैं उनके नाम आप यहाँ पे लिख दोगे। ज्यादा भी लिख सकते हो, बट क्वेश्चन में टू मेंशन किया गया है तो इट मीन्स ये कि दो तो आपको लिखने ही लिखने पड़ेंगे, दो से कम लिखोगे तो आपको मार्क्स भी कम मिलेंगे। तो इस तरीके से आपका ये Question Paper होने वाला है, जिसके अंदर मैंने आपको ये ऑब्जर्वेशन एंड रिपोर्टिंग का पूरा कंप्लीट पोर्शन एक्सप्लेन किया अभी। अब इसके बाद नेक्स्ट है आपके पास सेकंड पोर्शन, और ये है आपका आइडेंटिफिकेशन एंड क्लासिफिकेशन। चलिए इसके भी क्वेश्चंस को देख लेते हैं। जैसे ये देखो question number one, find any two names of animal from the crossword and encircle them. अब देखो यहाँ पे टू मेंशन किया गया है, तो एटलीस्ट टू एनिमल्स के नेम आपको आइडेंटिफाई करने हैं और उनको इस तरह से सर्कल कर देना है। तो जैसे अब मैंने ये सर्कल किया तो आप लोग समझ गए कि यहाँ पे एक एनिमल है जिसका नेम मेंशन किया गया है, तो मंकी आप देख पा रहे हो। इसके अलावा और भी बहुत सारे एनिमल इसके अंदर हैं जिनके नाम यहाँ पे मेंशन किए गए हैं। आप किसी का भी नाम यहाँ पे निकाल सकते हो, ठीक है, और सर्कल कर सकते हो। आसान सा क्वेश्चन है, थोड़ा सा ध्यान से देखो, आराम से रोक करके वीडियो को, और जब आप एक एक करके देखना स्टार्ट करेंगे तो आपको यहाँ पे इस क्रॉसवर्ड में बहुत सारे एनिमल्स के नेम मिल जाएंगे। सिर्फ दो को ही करना है, पर घर पे आप ज्यादा से ज्यादा प्रैक्टिस करो, जितने ज्यादा आप आइडेंटिफाई कर पा रहे हो उतनी अच्छी बात आपके लिए है, ठीक है। उसके बाद देखो सेकंड क्वेश्चन है आपके लिए आइडेंटिफिकेशन एंड क्लासिफिकेशन पोर्शन के अंदर। तो जैसे ये draw two fruits that you like to eat. अब देखो यहाँ पे फ्रूट का नेम मेंशन नहीं किया गया आपको, बल्कि ये बोला गया कि जिसको आप खाना पसंद करते हो, यानी जो आपका फेवरेट फ्रूट है उसके आप ड्रॉ कर सकते हो। सपोज करो किसी को मैंगो पसंद है तो मैंगो ड्रॉ कर सकता है, किसी को बनाना पसंद है तो बनाना ड्रॉ कर सकता है, एप्पल पसंद है एप्पल ड्रॉ कर सकते हो। यानी ये आपकी चॉइस के ऊपर है, आप किसी भी फ्रूट को यहाँ पे ड्रॉ कर सकते हो जिसे आप खाना पसंद करते हो, ठीक है। इजी सा क्वेश्चन है, बहुत आसानी से आप इसका आंसर कंप्लीट कर सकते हो। इसके बाद नेक्स्ट है आपके लिए ये देखो ये क्वेश्चन ऐसे यानी कि शॉर्ट आंसर वाले क्वेश्चन कि write the names of two tree, ठीक है। किसी भी टू ट्री का नाम आप मेंशन कर सकते हो, जो भी ट्री आप लोग अपने सराउंडिंग में देखते हो, स्कूल में तो बहुत सारे ट्री है, तो किसी भी ट्रू टू ट्री के नेम आप मेंशन कर सकते हो। दो लिखने हैं, दो आप आसानी से लिख सकते हो अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग। नेक्स्ट है इसके अंदर second question, name two different types of food. अब फूड के भी डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स होते हैं, तो जो जो आप खाना खाते हो, खाने में जो भी फूड आप यूज करते हो आप उनका नाम लिख सकते हो। चपाती खाते हो, राइस खाते हो, ठीक है, और जंक फूड वगैरह जो होते हैं उनमें भी बहुत सारी चीजें आप खाते हो, ठीक है, फ्रेश फूड, जंक फूड जो भी है, इस तरह से आप उनका नाम लिख सकते हो। उसके बाद थर्ड क्वेश्चन देखो, write the two sources of food, कि फूड के सोर्सेज क्या होते हैं वो आपको मेंशन करना है। और जैसे यहाँ आपको बोला जा रहा है टू सोर्सेज, तो एक तो एनिमल इनका सोर्स होता है, जो लोग नॉन वेज खाते हैं वो लोग बेसिकली उनके फूड का सोर्स क्या होता है, एनिमल होता है। और उसके बाद एग्रीकल्चर बेस्ड भी फूड होते हैं, तो उनका सोर्स ऑफ प्लांट वगैरह आप बता सकते हो, ठीक है। तो उनके सोर्स आपसे पूछे गए, आप उन सोर्स के नेम यहाँ पे ए और बी में लिख दोगे।
तो इस तरह से आपका ये पोर्शन कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद लॉन्ग आंसर वाला क्वेश्चन, जैसे ये देखो, ये क्वेश्चन है write any five uses of water. Water जो कि हम लोग घर में बहुत सारे मल्टीपर्पज यूज करते हैं, तो उनके यूज आपको लिखने हैं और टोटल फाइव यूजेस आपको लिखने हैं। तो नंबर डाल के वन टू थ्री फोर फाइव, इस तरह से आप वन बाय वन सेंटेंस में इनके यूजेस लिखोगे। ड्रिंक के लिए, कुकिंग के लिए, क्लीनिंग क्लॉथ के लिए, क्लीनिंग यूटेंसिल के लिए, और भी जितने भी यूज होते हैं पानी के, ठीक है, उन सब की यूज आप लिखोगे वन बाय वन सेंटेंस की फॉर्म में। यानी इस क्वेश्चन के अंदर आपको फाइव सेंटेंस लिखना है और ये जो फाइव सेंटेंस होंगे ये इस वाटर से रिलेटेड इसकी यूज है। सेम सेम मत लिख देना, डिफरेंट होना चाहिए। यानी कि फर्स्ट सेंटेंस में जो आपने लिख दिया उस टाइप का आप सेकंड सेंटेंस में मत लिखना, थोड़ा डिफरेंट लिखना है। एक जैसा लिखोगे तो नंबर नहीं मिल पाएंगे आपको, ठीक है। तो इस तरीके से आपका ये वाला जो पोर्शन है ना कि आइडेंटिफिकेशन एंड क्लासिफिकेशन, ये आपका कंप्लीट हो जाता है। इसके बाद हमारा लास्ट पोर्शन है अपने इस Question Paper के अंदर, वो है डिस्कवरी ऑफ फैक्ट का, ठीक है। ये थोड़ा सा लेंदी होगा ये वाला पोर्शन, चलो इसे भी हम पढ़ लेते हैं। जैसे देखो यहाँ पे वीएसए का मतलब होता है वेरी शॉर्ट आंसर वाला क्वेश्चन, कि आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन। जैसे इसमें ए पार्ट है, इसमें आपसे पूछा जा रहा है which animal can jump from one tree to another, यानी आपको ऐसे एनिमल का नाम लिखना है जो कि वन ट्री से सेकंड ट्री पे जाके जंप कर लेता है, चला जाता है। बहुत आसानी से आप इसका नाम लिख सकते हो कि जो बंदर होते हैं यानी जो मंकी है वो क्या करते हैं, जंप करते रहते हैं, कभी इस ट्री पे कभी उस ट्री पे, तो आप वो अपने आंसर में यहाँ लिख सकते हो। उसके बाद देखो सेकंड जो है इसका यानी बी पार्ट देखो, इसमें क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है कि crocodile can swim in water, ठीक है, ये स्टेटमेंट आपको दे दी गई है। अब ब्रैकेट में आपको लिख ऑप्शन दिए गए ट्रू और फॉल्स। अगर आपको ये करेक्ट लगता है इट मीन्स आप यहाँ नीचे आंसर में ट्रू लिख सकते हो। अगर आपको ये फॉल्स लगता है, नहीं सर ये रॉन्ग है, तो आप अपने आंसर में आप फॉल्स लिख सकते हो। तो क्रोकोडाइल यानी मगरमच्छ के बारे में आप जानते हो, तो आप ये कह सकते हो कि सर ये ट्रू है, वो वाटर के अंदर ही रहता है और स्विंग तो कर सकता है, तो अब आप आंसर ट्रू लिख सकते हो, यानी कि ये स्टेटमेंट आपको करेक्ट दे रखा है। उसके बाद नेक्स्ट है सी पार्ट। देखो सी में आपसे बोल रहा है नेम अ हार्बीवोर्स एनिमल, यानी ऐसे एनिमल जो कि वेजिटेरियन है, यानी कि ग्रास वगैरह खाते हैं, उस एनिमल के आपको यहाँ पे नेम मेंशन करता है करना है। तो एक भी लिख सकते हो, ठीक है, जैसे क्वेश्चन में बोला चाहे बोला गया आपको। आप चाहो तो ज्यादा भी लिख सकते हो, जैसे आप एलिफेंट लिख सकते हो, गॉट लिख सकते हो, ठीक है, यानी कि ऐसे एनिमल के आपको नेम मेंशन करने हैं जो कि टोटली डिपेंड होते हैं प्लांट के ऊपर, यानी वेजिटेरियन होते हैं, उन सारे एनिमल के नाम आपको यहाँ पे लिख लेना है, ठीक है। इजी सा क्वेश्चन है, ज्यादा टफ नहीं है, आप लोग आसानी से इसे कर सकते हैं। इसके बाद जैसे आप इस वाले पोर्शन को कंप्लीट करेंगे सी के बाद, ये डी पोर्शन देखो, यहाँ आपको two animal goat and tiger given है। Goat slash tiger is a carnivorous animal. अब देखो कार्निवोर्स मीन्स होता है जो नॉन वेजिटेरियन है, यानी कि जो मीट वगैरह खा लेते हैं, किसी जानवर को मार के खा लेते हैं, उस टाइप के एनिमल को आपको आइडेंटिफाई करना है। और आपके पास ये टू ऑप्शन है, either you have to choose goat और you have to choose टाइगर। तो आप लोग जानते हो कि टाइगर कैसा एनिमल है जो कि दूसरों को मार के खा जाता है, तो आप अपने आंसर में लिख सकते हो। ब्रैकेट में ये आपको मेंशन भी किया गया है कि राइट द करेक्ट एनिमल, इन दोनों में से करेक्ट कौन सा है, वन तो रॉन्ग है। ये चीज जैसे हम गॉट की बात करें, ये हर्बीवोर्स है, यानी कि ये घास वगैरह खा लेते हैं, यानी वेजिटेरियन है। और टाइगर क्या है, नॉन वेजिटेरियन है। तो नॉन वेजिटेरियन एनिमल का आपको यहाँ पे नाम एक तरह से लिखना था। बहुत आसानी से इसका नाम आप यहाँ पे लिख सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट है आपके लिए ई पार्ट, और इसके अंदर आपको बोला जा रहा है what do what do we get from food. Food से हमें क्या मिलता है, ठीक है, फूड जैसे जो भी हम खाना खाते हैं इसमें हमें क्या मिलता है, तो बेसिकली हमें तो एनर्जी मिलती है, पर एनर्जी के अंदर भी बहुत सारे कंपोनेंट्स जैसे आप बोल सकते हो। तो आप एनर्जी लिख करके भी आंसर कंप्लीट कर सकते हो, या फिर आप बोल सकते हो हमें प्रोटीन मिलता है, कार्बोहाइड्रेट मिलता है हमें, ठीक है, और भी जो हमें फाइबर हमारी बॉडी को चाहिए फाइबर मिलता है, ठीक है, ये सारी चीजें हमें किससे मिलती है, फूड से मिलती हैं। तो इस तरीके से आप अपना आंसर लिख सकते हो। बेसिकली फूड यानी कि जो भी आप खाना खाते हो उसे खाने से आपको एनर्जी मिलती है, तो आप एनर्जी मेंशन कर सकते हो। और इसके कंपोनेंट की अगर बात करें तो हमें प्रोटीन भी मिलता है, हमें कार्बोहाइड्रेट भी मिलता है हमें, ठीक है, और इस तरह से जो भी इसके कंपोनेंट वगैरह हैं, विटामिन वगैरह भी इसके अंदर कवर होते हैं, तो वो आप अपने आंसर में लिख सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट है आपके लिए इसका ई पार्ट, देखो ये वाला कि write the name of your favourite drink, जो भी चीज आप पीना पसंद करते हो उसके बारे में आप यहाँ पे आंसर में लिख सकते हो। बहुत सारे बच्चे हैं जिनको मिल्क यानी कि दूध पीना बहुत पसंद है, तो आप वो लिख सकते हो। बहुत सारे बच्चे हैं जिनको मिल्क तो नहीं बट ये जो बटर मिल्क है यानी लस्सी है वो पीना पसंद होता है, लस्सी यानी बटर मिल्क अपने आंसर में लिख सकते हो। और भी बहुत सारी चीजें, किसी को नींबू नींबू पानी पीना पसंद है तो वो भी आप लिख सकते हो। सिकंजी वगैरह जैसे बोल भी देते हैं हम लोग, घर पे बनता भी है हमारे, वो भी आप लिख सकते हो। शरबत पीना पसंद है या फिर किसी को कोल्ड ड्रिंक पसंद है, तो जो भी आप पीना सबसे ज्यादा पसंद करते हो वो अपने आंसर में लिख सकते हो। हाँ, आप चाहो तो एक से ज्यादा चीजों के भी नाम आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हो, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। उसके बाद जैसे आप ये सारा कंप्लीट कर लोगे तो नेक्स्ट आपके लिए, यानी जैसे आपने ये ये वाला जो पोर्शन था ना कि डिस्कवरी ऑफ फैक्ट के अंदर ये जो क्वेश्चन आप कर रहे थे वेरी शॉर्ट आंसर, ये कंप्लीट करोगे तो अब है आपके लिए शॉर्ट आंसर वाले। जैसे ये देखो इस क्वेश्चन में draw two different types of house and write their name, यानी कि यहाँ पे आपको हाउस ड्रॉ करना है, ठीक है, ये फर्स्ट वाले में भी ड्रॉ करना है और सेकंड वाले में ड्रॉ करना है, पर डिफरेंट टाइप टाइप्स के, यानी कि सेम टाइप के ड्रॉ नहीं करोगे। एक तो विलेज वगैरह में जो हाउस होते हैं, मड हाउस होते हैं, वो ड्रॉ कर सकते हो, और इसके अंदर सिटी वगैरह में, टाउन वगैरह में जो हाउस होते हैं, बिल्डिंग वगैरह होती है, ये आप यहाँ पे ड्रॉ कर सकते हो और अच्छे से कलर कर देना ताकि आपको ये पूरे मार्क्स मिल जाए। तो ये तो था इसका फर्स्ट पोर्शन, यानी कि ये जो शॉर्ट आंसर वाला क्वेश्चन आप कंप्लीट कर सकते हो। उसके बाद नेक्स्ट है आपके लिए लॉन्ग आंसर, ठीक है। अब लॉन्ग आंसर में थोड़ा सा लेंदी हमें आंसर लिखना होगा, चलो इसे भी पढ़ लेते हैं। Write five basic needs of a home. अब घर के अंदर हमें कौन कौन सी हमारी बेसिक नीड पूरी होती है या घर को, घर में किन किन चीजों की, की जरूरत होती है, उन सब चीजों के बारे में आपको लिखना है। अब यहाँ देखो ए बी सी D E, ये जो पॉइंट्स आप तरह से बने हुए हैं आपके लिए, तो यहाँ पे आप क्या करोगे, वन बाय वन होम के रिगार्डिंग में ये सारी चीजें बातें लिखोगे, यानी कि आपको एटलीस्ट फाइव सेंटेंस लिखने हैं और ये क्वेश्चन जो है आपका ये फाइव मार्क्स का ही होने वाला है। तो घर पे जब आप प्रैक्टिस करो, मैं कहूंगा आप फाइव सेंटेंस की नहीं बल्कि टेन सेंटेंस की प्रैक्टिस करो। ज्यादा प्रैक्टिस करोगे तो उतना अच्छा आप लिख पाओगे अपने आंसर को, ठीक है। तो इस तरह से आपका Class 3 EVS का PT 1 का Question Paper फ्रेम किया जाएगा। इस वीडियो को आप अच्छे से यूटिलाइज करो प्रैक्टिस करने के लिए। और ये जो मैंने तीनों पोर्शन, यानी सबसे पहले मैंने आपको ऑब्जर्वेशन एंड रिपोर्टिंग कंप्लीट करवाया था, उसके बाद मैंने आपको ये आइडेंटिफिकेशन एंड क्लासिफिकेशन करवाया, और उसके बाद नेक्स्ट आपको मैंने ये डिस्कवरी ऑफ फैक्ट, ये तीनों जो कॉम्पिटेंसी कवर करवाए, इनके अंदर जितने भी क्वेश्चंस हैं इन सब की आप प्रैक्टिस करो ताकि आप एग्जाम में अच्छे मार्क्स स्कोर कर सको। अब आप लोग मुझे कमेंट करके बताओ कि वीडियो आपको कैसी लगी, ठीक है। वीडियो को लाइक करना, अपने दोस्तों में से शेयर जरूर करना और चैनल FRIENDS@PREPARATION को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन जरूर प्रेस करिए ताकि आपको आने वाली न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन रिसीव हो सके। हाँ, डिस्क्रिप्शन, डिस्क्रिप्शन जरूर चेक करो, जहां पे मैंने आपको PT 1 का Question Paper के अदर सब्जेक्ट के Question Paper की पूरी प्लेलिस्ट मैंने आपको शेयर कर रखी है। और Class 3 EVS का जो बाकी चैप्टर्स हैं, यानी मैंने आपको ये पूरा चैप्टर्स कंप्लीट करा रखा है, इसका एक प्लेलिस्ट है, इसका लिंक भी मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको शेयर कर रखा है, वो भी आप देख सकते हो, ठीक है। ठीक है, चलो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो आप किस टॉपिक पे देखना चाहते हो वो भी आप मुझे बता सकते हो, मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो करके। मेरी आईडी है at the rate mister Krishna Shah, ठीक है। चलो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, bye bye.